आज जहां पूरे भारतवर्ष में पुलिस शहीदी दिवस मनाया जा रहा है, वहीं कर्ण नगरी करनाल के पुलिस लाइन में स्थित शहीदी स्मारक में भी शहीद पुलिसकर्मियों को भावभीनी श्रद्धांजलि दी गई। आपको बता दें कि सन उन्नीस सौ उनसठ में चीन के साथ मुठभेड़ में भारतीय पुलिस के शहीद हुए जवानों की याद में यह पुलिस शहीदी दिवस मनाया जाता है। इस मुठभेड़ में सी आर पी एफ पुलिस की टुकड़ी के दस जवान शहीद हुए थे। सोलह हजार फीट की ऊंचाई पर अत्यंत सर्द परिस्थितियों और सभी बाधाओं के बावजूद इन जवानों ने दुर्लभ साहस का प्रदर्शन करते हुए देश की सीमाओं की रक्षा की। इस दौरान इन्होंने अपने प्राण न्योछावर कर दिए, जिनको श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए प्रति वर्ष इक्कीस अक्टूबर को शहीद पुलिस कर्मचारियों की याद में स्मृति दिवस मनाया जाता है। हर वर्ष शहीद हुए जवानों को विनम्र श्रद्धांजलि देने के क्रम में आज समस्त देश के पुलिस जवान उनकी स्मृतियों को नतमस्तक हैं। आज शहीदी दिवस पर करनाल में करनाल रेंज आई जी भारती अरोड़ा, पुलिस अधीक्षक करनाल गंगाराम पूनिया समेत अन्य पुलिस अधिकारियों व कर्मचारियों द्वारा शहीदों को सैल्यूट कर, मौन रखकर व मालार्पण कर श्रद्धांजलि दी गई। इस कार्यक्रम में करनाल जिले के एस पी समेत कई पुलिस अधिकारी मौजूद रहे। वहीं इस अवसर पर आई जी ने कहा कि इस वर्ष भी देश भर में पुलिस के काफी जवान शहीद हुए हैं, जिनमें एक हरियाणा के करनाल जिले का भी था। उन्होंने कहा कि आतंकवाद के दौरान भी पुलिसकर्मियों ने अपनी जान की बाजी लगाकर समाज में शांति व सौहार्द का वातावरण कायम करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। उन्होंने कहा कि आगे भी पुलिस बल का आतंकवादियों और देश विरोधी शक्तियों के खिलाफ अभियान जारी रहेगा।
सागर कंधे सु सागर सलामे सु सागर सो सु।
सौगात कंधे सु सु सौगात वेश्रम।
के दिन हॉट स्प्रिंग एक्सपेडिशन को हम एक तरीके से याद करते हैं और पुलिस कमेमोरेशन डे हर साल मनाया जाता है इक्कीस अक्टूबर को। तो आज के दिन हम यहाँ सभी इकट्ठे हुए हैं और हमारे देश में पुलिस विभाग के जितने भी शहीद हुए हैं उनको आज हम यहाँ पे भावपूर्ण श्रद्धांजलि हमने उन सबको दी है। और हम अपने शहीदों के ऊपर गर्व करते हैं कि उन्होंने जिस बहादुरी से दिन रात निरंतर मेहनत करते हुए वो देश की रक्षा में लगे हुए हैं, हम सब उनको सैल्यूट करते हैं, उनको सलाम।
तो युवाओं को मैसेज देना चाहेंगे आज के मौके पर कुछ?
युवाओं को मैं यही मैसेज देना चाहूँगी कि जिस तरह पुलिस डिपार्टमेंट चौबीस घंटे ड्यूटी करते हुए देश की इंटरनल सिक्योरिटी की रक्षा कर रही है, तो सभी युवा हमारे साथ कदम से कदम बढ़ाकर चलें और समाज के हित में कार्य करें। समाज में जो कुरीतियाँ पनप रही हैं उनके खिलाफ कार्य करते हुए वह भी बिना पुलिस के, बिना यूनिफॉर्म के पुलिस हैं, जितने भी हमारे युवा हैं बिना वर्दी के वो पुलिस ही हैं वो भी, तो वो भी जो हमारे सिपाही हैं, जितने भी युवा हैं, वो उस पुलिस के साथ मिलके जितने भी समाज में कुरीतियाँ चल रही हैं उनको ख़त्म करने का हमारे साथ मिलके काम करें।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।
J B D Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at J B D Banquets Enterprise.